साथियों, आज यहां सिंद्री उर्वरत कारखाने का लोकारपन किया गया है। मैंने संकल्प लिया था कि शिंद्री के इस खाथ कारखाने को जरूर शुरू करवाऊंगा। यह मोदी की गारंटी थी और आज यह गारंटी पुरी हुई है। मैं 2018 में इस फर्टिलाजर प्रांट का सिलान्यास करने आया था। आज सिर्फ सिंद्री कारखेने की ही शुरूरात नहीं हुई है। बल्कि मेरे देश के मेरे जारखं के नवजवानों के लिए रोजगार के हजारों नए अवसरों की शुरूरात हुई है। इठात कारखाने के लोकारपन के साथ ही आज भारत ने आत्मन्दिर भरता की और भी एक बड़ा कदम उठाया है। हर वर्ष भारत में करीब करीब तीन सो साथ लाख मैट्रीक्टन यूरिया की जरुरत होती है। 2014 में जब हमारी सरकार बनी तो समझ देश में 225 लाख मैट्रीक्टन यूरिया का ही उत्पाधन होता था। इस बड़ी गैप को भरने के लिए भारत में बड़ी मात्रा में यूरिया का आयात करना पड़ता था। इसलिए हमने संकप लिया कि देश को यूरिया के मामले में आत्मनिर भर बनाएंगे। हमारी सरकार के प्रयासों से बीते दस वर्सों में यूरिया का उत्पाधन बढ़कर 310 लाख मैट्रीक्टन हो गया है। बीते दस वर्सों में हमारी सरकार ने रामा गुन्नम गोरतपूर बरोवनी इन फर्ट्रिलाइजर प्लांट फिरिशे दुबारा शुरू करवाये। अब आज इस में सिंद्री का नाम भी जुड़ गया है। तालचेर फर्ट्रिलाइजर प्लांट भी अकले एक देट साल में शुरू होने जा रहा है। और मुझे पक्का भरोसा है देश की जनता पर भरोसा है कि उसके उद्गारन के लिए भी मैं जरूर पहुचोंगा। इन पांचों प्लांट से भारत साथ लाक मेटिक टन से भी जादा यूरिया का उत्पादन कर पाएगा। यानि भारत तेजी से यूरिया के मामले में आत्मन्दिर पर होने की तरफ बढ़ रहा है। इससे न सिर्प विदेशी मुद्रा की बचत होगी बल्कि वो पैसा किसानों के हीत में खर्च होका। साथियों आज का दिन जारखेंड में रेल करांती का एक नए अध्याय भी लिख रहा है। नई रेलवे लाइन की सुरुवात से लेकर मौझूदा रेलवे लाइन के दोहरी करण और कई अन्य प्रोजेक्स आज यहां शुरू हुए हैं। धनबाच चंद्रपुरा रेल लाइन का सिलान्यास होने के इन शेत्रों में भूमिगत आग से सुरक्षित एक नया रूट उपनब्द होगा। इसके अलाबा देवघर डिभुरगर ट्रेंड के शुरू होने से बाबा बैजदेनात का मंदिर और माता कामाख्या की शक्ति भी एक साथ जूड़ जाएंगे। कुछ दिन पहले ही मैंने वारानसी में वारानसी कॉलकता राची एक्सप्रेस में की आजार सिला रखी है। इस एक्सप्रेस में चत्रा, हजारी बाग, रामगर्ड और बोकारो समेत पूरे जार्खन में आने जाने की स्पीर को कई गुना बढ़ाने वाला है। इसके अलावा हमारे किसान भाई बहनों को चाहे फ्रसल की बात हो, हमारे ख़दानों में कोईले की बात हो, हमारे कारशानों में सिमेन जैसे उत्पाद हो, ये पुर्वी भारत से देश के हर कौने में भेजने में बड़ी सहुलियत भी होने वाली है। इन प्रोजेक्स से जारखन की रीजिनल कनेक्टिविटी और बहतर होगी। यहां के आर्थिक विकास को गती मिलेगी। साथियों, बीते दस वर्सों में हमने जलजातिय समाज, गरीबों, युवाओं और महिलाओं को अपनी सरवोच्चे प्रात्रिक्ता बनाकर जारखन के लिए काम किया है। साथियों, हमें 2047 से पहले अपने देश को दिशित बनाना है। आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ती अर्थववस्ता वाले देशों में है। आपने देखा होगा, कल ही अर्थववस्ता के जो आंकड़े आये हैं, वो भारती उस्षा भरने वाले हैं। भारत ने सारे अनुमानों से और बहतर प्रदर्शन करते हुए, अक्तूबर से दिसंबर के क्वाटर में, 8.4% 8.4% की विकासदर हासिल करके दिखाई हैं, ये दिखाता है कि भारत का सामर्थ कितनी तेजी से बढ़ रहा है। इसी कती से आगे बढ़ते हुए ही हमारा देश्ट विक्षित बनेगा। और विक्षित भारत के लिए जारखन को भी विक्षित बनाना उतना ही जरूरी है। केंद्र सरकार इस दिशा में हर तरज से जारखन को सहयोग कर रही है। मुझे विश्वात है कि भगवान बिर्शामुंडा की हतरती दिश्षित भारत के संकल्पों की उर्जा शक्ति बनेगी। साथियों यहां मैं अपनी बात बहुत कम सब्दों में रख करके आपका धन्यवाद करके अब जाओंगा धन्यवाद। कि वाम मादान भी जरक ख़़ा होगा। माहोल भी बड़ा गर्मा गरम होगा। सपने भी मजबूत होंगे संकल्प भी तगड़े होंगे। और इसलिए मैं जल्द से जल आते गंटे के भीतर भीतर धन्यवाद जा करके वहां से जार्खन को और देश को अनिक और बाते भी बताऊंगा। और फिर आज की सभी लोजना के लिए आप सभी को धेर सारी शुक्रामना आएं। बहुत बहुत धन्यवाद जोहार। झाल